नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? दर्शकों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे राहु व केतु के गोचरीय प्रभाव के बारे में। कैसा रहेगा वर्ष 2023 में राहु और केतु का प्रभाव धनु राशि के जातकों के लिए, क्योंकि राहु और केतु से सभी डरते हैं और डरना भी चाहिए। राहु के लिए ही कहा गया है, राहु मारे तो कौन तारे। वैसे तो यह छाया ग्रह है, इनका कोई भौतिक अस्तित्व नहीं होता, लेकिन जनमानस पर इनका बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है। जैसे कि आपने सुना होगा कि यह अपनी गुरु की छत्र छाया में रहता है, इसलिए ये इतना खुश है, इतना सुरक्षित है, ये इनकी छत्र छाया में है। राहु केतु अगर बिगड़ जाएं तो राजा से रंक बना देते हैं, इसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, और देने पर आएं तो अचानक इतना दे जाते हैं कि संभाला भी नहीं जाता है। यह हमेशा वक्र अवस्था में चलते हैं। राहु को बाहुबल का कारक एवं तीव्र बुद्धि का भी कारक माना गया है। राहु अच्छे हो तो जातक की वाक्पटुता बहुत अच्छी होती है, यानी बोलने की स्मरण शक्ति, बोलने की क्षमता बहुत अच्छी होती है। ऐसे लोग अपने शत्रु से भी लाभ कमा लेते हैं। प्लानिंग्स तो इतनी अच्छी करते हैं कि कोई भी इनके प्लान से इम्प्रेस हो जाएगा। देश विदेश की यात्रा व राजनीतिक क्षेत्र में ये लोग बड़ी बड़ी सफलताएं हासिल करते हैं और विकट परिस्थिति से बाहर निकलने की क्षमता इनके अंदर बहुत अच्छी होती है। वहीं पर यदि राहु कुंडली में अशुभ हो और राहु की दशा मिल जाए तो बेवजह का काल्पनिक भय उत्पन्न हो जाता है। व्यक्ति के वाणी में दोष हो जाता है। कई बार व्यक्ति बहुत ज़्यादा झूठ बोलने लगता है, कई बार नशे का सहारा लेने लगता है, कई बार कुछ संगति का भी शिकार हो जाता है। इसलिए अशुभ राहु के लिए ही विद्वानों ने कहा है, बुद्ध्या विहीन मति विभ्रम सर्वशून्यम विश्वम भयात विषमापद मृत्यु तुल्यम व्याधि वियोग धनहानि विषानि चैव राहुर दशा सृजति जीवित संशयम च। यानी बुद्धि से विहीन कर देते हैं, मति को भ्रमित कर देते हैं, सब कुछ शून्य नजर आने लगता है और विष से ऐसे जातक को भय होता है, मृत्यु से भी भय लगने लगता है, सारे संसार से भय लगने लगता है, अपनों से वियोग हो जाता है, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, दूरी हो जाती है, अचानक से धन हानि होने लगती है, अपने जीवन पर लोगों को संशय होने लगता है। कुछ इस प्रकार के फल प्राप्त होते हैं यदि राहु जन्म पत्रिका में खराब हों। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं धनु राशि के जातकों के लिए कैसे मिलने वाले हैं परिणाम वर्ष 2023 में राहु और केतु के गोचरीय प्रभाव से। तो आपके राशि से राहु का गोचर पंचम स्थान में होगा। पंचम स्थान जो कि हमारे प्रारब्ध का स्थान है, संतान का स्थान है, प्रेम का स्थान है, बड़ी बड़ी मीटिंग्स जहाँ से तय होती हैं वो पंचम स्थान है। तो यहाँ पर राहु का गोचर आपके लिए बहुत शुभ नहीं रहेगा। त्रिकोण स्थान है, ठीक है, लेकिन बहुत अच्छा फल यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। कहते हैं द्विजन्मन पंचम सप्तम गा, चतुराष्टक द्वादश धर्म युता रवि राहु शनिश्चर भौम युता धन धान्य हिरण्य विनाश करा, यानी द्विजन्मन दूसरे लग्न में, लग्न भाव में, दूसरे भाव में, द्विजन्मन पंचम यानी फिफ्थ हाउस में, चतुर्थ स्थान में यानी फोर्थ हाउस में, एट्थ हाउस में, नाइन्थ हाउस में और ट्वेल्थ हाउस में, इन स्थानों में यदि क्रूर व पापी ग्रहों का गोचर हो तो धन धान्य की हानि होती है, कुटुंब परिवार से विद्रोह हो जाता है, विवाद हो जाता है। तो राहु का स्थान, तो राहु का गोचर पंचम स्थान में आपके लिए शुभ परिणामदायक नहीं रहेगा। यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है, किन किन चीज़ों से, विद्यार्थी वर्ग को शिक्षा क्षेत्र में सावधान रहना है, लव पार्टनर्स को अपने लव रिलेशन को लेकर के बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है, बहुत समझदारी के साथ रहना है। वहीं पर संतान को हानि ना हो, संतान से कष्ट या संतान को कष्ट ना हो, इसका पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। प्रारब्ध में किए गए, पूर्व में किए गए कार्यों से जो आपको लाभ होने वाला था उसका आप गलत उपयोग ना करें, दुरुपयोग ना करें। राहु का प्रभाव नवम स्थान यानी भाग्य स्थान में होगा तो भाग्य में कुछ रुकावटें अड़चने देखने को मिलेगी, बनते हुए काम आपके बिगड़ सकते हैं, बने बनाए काम आपके फ्लॉप हो सकते हैं। एकादशी स्थान में जहाँ पर केतु पहले से विराजमान है वहाँ पर राहु का प्रभाव होने से इनकम से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, आपके पैसे रुक सकते हैं, सैलरी रुक सकती है, बॉस के साथ मतभेद मनभेद जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है, मानसिक तनाव, मानसिक चिंता, व्यर्थ विवाद हो सकता है। तो इस तरह के परिणाम आपको राहु के मिलने वाले हैं वर्ष 2023 में, जो कि 30 अक्टूबर तक रहेंगे। उसके बाद राहु का गोचर आपके चतुर्थ स्थान में होगा। चतुर्थ स्थान में राहु का गोचर शुभ नहीं माना जाएगा। यहाँ पर आपके माता के स्वास्थ्य में पीड़ा हो सकती है, घर परिवार से संबंधित कुछ चिंताएं हो सकती हैं, लड़ाई झगड़े विवाद अलगाव जैसी स्थिति हो सकती है। कार्य क्षेत्र में कुछ रुकावटें, कुछ अड़चने, कुछ समस्याएं देखने को मिल सकती है, कुछ पुरानी बीमारी उभर सकती है और कार्य क्षेत्र से संबंधित व्यर्थ की भागदौड़, यात्रा, चिंता, परेशानी उत्पन्न हो सकती है और वहीं पर आप बहुत ज़्यादा परेशानी में पड़ सकते हैं। तो दर्शकों, ये कुछ खास प्रभाव हैं राहु और केतु के परिवर्तन। तो दर्शकों, ये कुछ खास प्रभाव हैं जो कि वर्ष 2023 में राहु और केतु के गोचरीय प्रभाव से आपको मिलने वाले हैं। दर्शकों, ये सिर्फ दो ग्रहों का प्रभाव है, इसके अलावा बाकी के सात ग्रह हैं, इनका अपना अलग प्रभाव होता है। तो संपूर्ण जानकारी यदि आप चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आपकी संपूर्ण समस्याओं का समाधान यहाँ पर आपको पता लग सकता है। तो दिए गए नंबर पर कॉल करके संपर्क जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार।